आधिक जेश्ट मास क्रिश्ण पक्ष मंगलवार सस्थी तिथी सुबह नौ बजे तक लगी रहेगी तत्पस्चाथ सत्मी तिथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा आज पूरे दिन शाम छे बजे तक धनिष्टा नक्षत्र में चलते रहेंगे तत्पस्चाथ सत्विसा नक्षत्र प्रारंब हो जाएगी जिसके नक्षत्र स्वामी राहू है सद्विसा नक्षत्र के जन्मे जातक सुंदर, बुद्धिमान, असपष्ट बोलने वाले, स्वतंत्र विचारधारा वाले होते हैं ये अपने अनुसार काम करने वाले, दिढ़निश्चाई, तकनीकी तथा वैज्ञानिक कारियों में रूची रखने वाले कला और सौंदर के प्रेमी होते हैं ऐसे जातक राजनिती में प्रभीण, उग्र मनोवरित्ती वाले, शिदरान वेशी और उच महत्वा कांक्षी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, मंगल, राहु और शनी की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सपल होंगे मेश राजी के जातकों के लिए आय संबंधी मामलों में सुधार होगा स्वास्त संबंधी अनकूलता बनी रहेगी और कारिच्षत की सक्रियता पहले से बढ़ी रहेगी शाम के बाद वीचारों में भ्रहमात्मा की स्थिती का उतार चड़ाव संभावित है मा के स्वास्त कितती चिंता और पारिवारिक तालमेल में कमी भी हो सकती है और कारी और जिनाओं के निर्णय लेने में अचानक फेर बदल हो सकता है मगर आय सम्बंधी मामलों में सहयोग बना रहेगा साजेदारी के कामों में लाभ और संतान पर्च से निश्चिंतिता महसूस होगी बिद्याथियों के लिए आज का दिन मन मुताविक रहेगा नमिन रिष्टे की बनियाद मजबूत होगी और वैवाहिक मामलों में सफलता का संकेत मिलता है बिद्याथियों के लिए कार योजनाव के प्रतिक कुशल नेत्रित और बौधिक छमता का विकास होगा राजनिती व्यक्ति से मुलाकात होगी स्वास्त के प्रति संजेदगी बढ़ी रहेगी कार योजनाव में नया फैसला लेना शाम के बाद उचित नहीं होगा मगर कुछ रुके हुए काम संपन होगे पारिवारिक संबन्धों में मधूरता और प्रवास या धार्मिक यात्रा का संकेत मिलता है मगर साथ संबन्धी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए आथिक लाव मन मुताविक बना रहेगा बिद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी होगा संतान संबन्धी मामलों में सुख समाचार मिल सकता है और पारिवारिक दाईतु की पूर्टी में ब्यस्तता बनी रहेगी मित्वंदाशी वाले जातकों के उद्देश्चों की पूर्ती में आ रही रुकावटें खत्म होंगी मगर साजेदारी के कामों में बाधा और कारी वजिनाओं के विकास में उतार चड़ाओ का संकेत मिलता है साथी साथ रचनात्मक कारियों में बुद्धी कोशल के इस्तिमाल की भूमिका लावदायक रहेगी आर्थिक स्थिती संतोस चनक होगी भावनात्मक लगाव बढ़ेगा और भार्मिक भावना में बृद्धी होगी बिध्यात्यों को सिक्षा प्रदियोगिता में सफलता मिल सकती है बच्चों के प्रदियात्मिश्वास में बृद्धी होगी और पारिवारिक महाव संतुलित रहेगा करक राशिके जात्कों के लिए दैनिक जीवन की अन्यमीरता और स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए अंचाही यात्राव का योग भी संभावी था हाला कि भागिवन सकारात्मक पेरणा मिलती रहेगी और कारेच छेत्र में मन मुताविक सफलता का उदेश पूरा होगा साजेदारी में भी सफलता और लाव की स्थिकी बनी रहेगी चंद्रमा राहुल के नक्षत्र में अश्टम भाव में चल रहे हैं कुछ अतिरिक जिम्मेदारी का दाई तो नोच चाहते हुए भी उठाना पर सकता है आठिक मामलों में सहयोग मिलता रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन परिश्रम वाला होगा प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं सिंग रासी के जात्कों के लिए आज का दिन मिला जूला फ़ल देगा कार विव जिनाओं की निरंतरता बनी रहेगी और व्यावसाइक विकास का संकेत मिलता है मगर साजेदारी के मामलों में सावधानी अपेक्चित है नीजी संबंदों और भावनात्मा क्रिष्टों में सुधार होगा कारे छेत्र के प्रतिविकास और रचनात्मा क्वाहल करने के उद्देश में ब्यस्तता बनी रहेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा आर्थिक लाव सामाने रहेगा बिद्याखियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत की प्रवरित्ती बनी रहेगी मगर स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए करने रासे के जातकों के लिए स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए जटिलताएं संभावित हैं आपके राशिस्वामी बुद्ध अस्व चल रहे हैं नीजी सुक संतुष्टी में कमी महसूस होगी और मा के स्वास संबंदी चिंता लगी रहेगी हाला कि कारेच्षेट से संबंदित मामलों में सुधार होगा नई कारियोजनाओं और ब्यावसाईक उथान के उद्धे से पूरे होंगे और आथिक लावमन मुताविक बना रहेगा बिद्याथी अध्यान अध्यापन में निरंतरता बनाई रखें और साजेदारी के कामों में लाव की संबंदा बनती है तुला राशी वाले जातकों के कारिच शेतर में आ रही रुकावटें दूर होंगी सहयोग मिलेगा और निजी संबंदों के सुधार के प्रतिमान सिक्ता बनी रहेगी शाम के बाद से उपर युक्त विष्णियों से संबंदित मामलों में उतार चड़ाव की संबावना भी बनती है मगर ब्रियस्पति और सुक्र का सहयोग आपके हर कमी को पूरा करने के लिए सक्षम होंगी आर्थिक लाव की स्थिति आपके मेहनत और प्रयासों के उपर निर्भर करेगी विद्यार्थियों को सिक्षा प्रतियोगता में सफलता मिलेगी और सास संबंदि समस्याओं में राहत का संकेत मिलता है ब्रिश्चिक राश्य वाले जात्कों की मानसिक सक्रियता और रचनात्माग पहल जारी रहेगी मगर सुचारू ढंक से चलते हुए कामों में रुकावट का अंदेशा बनता है अनावसक मानसिक चिन्ता और सारिलिक स्वास्त के सुधार के प्रती आज का दिन केंद्रित रहेगा विभागिय कारियों में प्रतिनिध्यत्व करने का मौका मिलेगा हाला कि पारिवारिक सुख सौहाद में बिद्धी का संकेत मिलता है साम के बाद मानसिक भ्रम और दिश्विन्ताओं का दौर जात चलता रहेगा मगर सासन सत्ता और अधिकारियों का सहीयोग जारी रहेगा आर्थिक लाव सामाने रहेगा और विद्यातियों के लिए आज का दिन भी सामाने रहेगा प्रियास जारी रखें धनुराशी वाले जातकों के लिए कारेच शेतर में भरपूर प्रयास के प्रती मानसिक्ता बनी रहेगी अपने अतिरिक्त उर्जा को सही दिशा में निवेशित करने के साथ ही साथ काम करने में प्रभावित होई अभिगुचियों को सही दिशा में खर्च करने की वावना विक्सित होगी हाला कि कारेच छेतर के प्रदियापका देख विश्वास बना रहेगा और आर्थिक लाव की इस्तिती बरकरा रहेगी आज के लिए आपका प्रयास लगवाग हर मामले में सफलता दिलाएगा बिद्ध्याथियों को सिक्षा कर दियोगिता सफलता मिलेगी मगर अपने अभियास की निरंतरता बनाए रखे हैं मकर राशिवाले जात्कों के लिए आर्थिक छेत्र को सुद्रण बनाने में मदद मिलेगी अपने कारिच छेत्र के विस्तार और विकास में रूची बढ़ेगी और घर ग्रियास्ति पर खर्च और अपव्याय का संकेत मिलता है प्रतिनिते तो करने का मौका मिलेगा और नई कारियोजनाओं के लिए विभागी सहीयोग बना रहेगा आपके प्रयासों में सासन सप्ता का सहीयोग भी वरकरार रहेगा आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलेगा विद्यातियों के लिए आज का समय अनकूल रहेगा मगर स्वास संबंदी आवस्व सावधानी बनाए रखे कुम्भराशी के जात्कों के लिए स्वास संबंदी मामलों में सावधानी अपयक्षित है आर्थिक लाव के नए मारगों का स्विजन साथी साथ कारे व्यवसाय को सुचारू ढंक से चलाते रहने की मान सिक्ता बनेगी हाला कि विभागी अधिकारियों का सहयोग आपकी भ्रमात्मा के स्थिति को दूर करने में सहयक होगा आर्थिक लाव की स्थिति साम्माने रहेगी ठोस और महत्पूर नेणा लेने में साथानी बरतनी चाहिए कारे चित से सम्मंदित मामलों में रुकावट या वाद व्यवात की संभावना भी बनती है मिद्याथियों के लिए आज का दिन संगर्स वाला होगा मगर सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखे मीन राशिके जात्कों के लिए नावस्थक खर्च की स्थिती बनी रहेगी नीजी निवे संबंदी मामलों में साथानी अप्रेक्षित है कारी और योजनाओं के दुकावट को दूर करने की पहल जारी रहेगी साम के बार महतुकूर निरने आज के लिए अस्थागित कर देना चाहिए आठिक लाव की स्थिती मन मुताविक बनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सिक्षा प्रत्योगिता में संघर्ष की स्थिती संभावित है और संतान संबंधी मामजों में अनावश्यक यात्रा का संकेत मिलता है आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए